Hey guys, welcome to Crypto 24 YouTube channel. Guys, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे binance futures trading के बारे में। जब हम कंप्लीट बात करने वाले हैं कि आप कितने इजी तरीके से बाइनेंस फ्यूचर ट्रेडिंग कर सकते हैं, साथ ही साथ कई इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके साथ में शेयर करूंगा जिससे कि आपको बहुत बड़े लॉस से बच सकते हैं। काफ़ी चीज़ें अगर आप वो चीज़ों का ध्यान नहीं रखते हैं और leverage trading करना स्टार्ट कर देते हैं तो आपको बहुत बड़ा लॉस, इवन आपका जो फंड है टोटल फंड जीरो हो सकता है। तो इस वीडियो को एंड तक देखना जिससे आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल सके। इस वीडियो में टोटल इन्फॉर्मेशन कवर करने की कोशिश करूंगा, तो बने रहेगा इस वीडियो के साथ में। अभी तक आपने हमें फॉलो नहीं किया तो कर सकते हैं, जिससे कि आपको रेगुलरली क्रिप्टो करेंसी की अपडेट इस चैनल पर मिलती रहे। गाइज, हम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर ट्रेडिंग, क्योंकि आपको जब डेस्कटॉप में क्या होता है गाइज, अगर आप ज़्यादातर लोग मोबाइल यूज़ करते हैं और बार-बार ब्राउज़र में आपको लॉगिन करना पड़ता है, तो आपको मैं बेटर यही सजेस्ट करूंगा कि अगर आप मोबाइल में यूज़ करते हैं तो एप्लीकेशन ही यूज़ करें, जो कि बहुत फास्ट है। अगर आपको कोई भी ट्रेड इमीडिएटली लेनी है, क्लोज करनी है, तो आपको बहुत फास्ट तरीके से आप वहाँ पर कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आपने अभी तक अकाउंट नहीं बनाया तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप अकाउंट बना सकते हैं। नया अकाउंट बनाने पर आपको एक बेनिफिट होगा कि आपको 10% ट्रेडिंग फीस के अंदर डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप हमारे लिंक के थ्रू अकाउंट बनाते हैं। तो आपको नीचे लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाके ईमेल पासवर्ड वगैरह डाल के वहाँ पे अकाउंट बना लेना। अगर आपके पास ऑलरेडी अकाउंट है तो आपको क्या करना गाइस कि बाइनेंस फीचर्स में चले जाना है। मैं आपको वीडियो में बता दूंगा। वहाँ पे जाके आपको जब आप अकाउंट ओपन करेंगे बाइनेंस फीचर्स का, तो वहाँ पे आपको एक रेफर कोड डालने का ऑप्शन आएगा, तो वहाँ पे आपको Crypto24 डाल देना है, C R Y P T O twenty four डाल देना, जिससे कि आपको 10% डिस्काउंट लाइफ टाइम मिलता रहे। ठीक है, अभी हम मोबाइल स्क्रीन पर चलते हैं और आपको एप्लीकेशन के बारे में कंप्लीट डिटेल बता देते हैं।
तो गाइज हम आ चुके हैं मोबाइल स्क्रीन पे और हमने एप्लीकेशन डाउनलोड कर लिया और आपको इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। जब आप एप्लीकेशन के अंदर एंटर होगे तो आपको सबसे पहले अकाउंट के अंदर लॉगिन कर लेना, जिस अकाउंट को आपने बनाया है वहाँ पे। उसके बाद में आप जाएंगे तो आपको यहाँ पे मार्केट्स, होम, ट्रेड, फंड्स और अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको मार्केट पे चले जाना है। सबसे पहले मार्केट पे जाएंगे तो आपको स्पॉट एंड futures trading का ऑप्शन आएगा। स्पॉट ट्रेडिंग में क्या होता है गाइस कि आपको नॉर्मल ट्रेड करते हैं, जहाँ पे आपको लो में बाई करके टॉप पे सेल करते हैं, ऊपर में अप में सेल कर देते हैं, तो आपको प्रॉफिट हो जाता है। बट यहाँ पे futures trading में क्या होता है गाइस कि जो लिवरेज ट्रेड होती है उसमें क्या होता है कि आपको डबल प्रॉफिट होता है। अगर कोई कॉइन कोई कॉइन या बीटीसी डाउन जाता है तो भी आप वहाँ पे प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं और अप जाता है तो भी आप प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। बट जो स्पॉट ट्रेडिंग है उसमें सिर्फ आपको अप जाता है तो ही आपको बेनिफिट होगा, अगर डाउन आता है तो आपको लॉस होगा। इस तरह से ये डिफरेंस है स्पॉट एंड futures trading में। और स्पॉट ट्रेडिंग में किसी भी तरह का लिवरेज वगैरह नहीं मिलता, जो आपके पास फंड होता है उससे आप नॉर्मल बाई कर सकते हैं। फ्यूचर ट्रेडिंग में आप अप टू 125x का लिवरेज ले सकते हैं, जहां पे आपको बहुत सारे कॉइन्स लिस्टेड दिखाई दे सकते हैं। आपको देखिए इतने सारे कॉइन लिस्टेड है फीचर्स मार्केट के अंदर। तो आपको ट्रेड किस तरह से करना था, आपको सबसे पहले फंड्स में जाना है और डिपॉजिट कर लेना। आपको जो भी करेंसी के अंदर डिपॉजिट करना वो डिपॉजिट करना है। उसके बाद में आपको उस फंड को यूएसडीटी के अंदर कन्वर्ट कर लेना है।
ठीक है, सपोज कीजिए मैं बीटीसी यहाँ पे डिपॉजिट करता हूँ तो बीटीसी को मैं यहाँ पे यूएसडीटी के अंदर कन्वर्ट कर दूंगा। उसके बाद में मेरा जो यूएसडीटी के अंदर फंड यहाँ पे शो हो जाएगा। तो मेरे पास यहाँ पे यूएसडीटी में देखिए 1.4 यूएसडीटी यहाँ पे बैलेंस है। तो सबसे पहले क्या करना होगा गाइस कि आपको जो ये बैलेंस है इसको फीचर्स अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र करना पड़ेगा। यहाँ पे सब तरह के अकाउंट मिल जाते हैं, margin account, feature account, fiat account, lending account, इस तरह से। तो आपको क्या करना, जो फंड है आपका, ये फंड आपको यहाँ पे फीचर्स अकाउंट में ट्रांसफ़र करना है। आपको जो इम्पोर्टेंट चीज़ बात यहाँ पे ध्यान रखनी है कि फ्यूचर ट्रेडिंग बहुत ही ज़्यादा रिस्की होता है, जहाँ पे आपका फंड जीरो होते हुए कोई भी टाइम नहीं लगता, विद इन सेकेंड के अंदर आपका फंड जीरो हो सकता है। तो आपको जो बैलेंस रहता, सपोज कीजिए आपके पास सौ डॉलर है, दो सौ डॉलर है, उसमें से सिर्फ दस से बीस परसेंट ही फीचर्स ट्रेडिंग में यूज करें, अदरवाइज़ आपका सारा फंड जीरो हो सकता है। बहुत ही ज़्यादा रिस्की है फीचर ट्रेडिंग करना। तो मैंने यहाँ पे जो मेरा सेकेंड अकाउंट है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास 1.4, आपके पास एक डॉलर है तो भी आप ट्रेड कर सकते हैं, कोई वो चीज़ नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे हम इस फंड को ट्रांसफ़र कर लेते हैं अपने जो फीचर अकाउंट है उसके अंदर। तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ यूएसडीटी और जो मेरा 1.4 यूएसडीटी वो है, और ट्रांसफ़र मैं कर लेता हूँ। जैसे ही मैं ट्रांसफ़र पे क्लिक करूँगा तो मेरा जो फंड है वो इधर आ जाएगा। अभी मैंने एक ट्रेड ओपन कर रखी है जो कि मैंने अभी जस्ट ओपन ही की है, जिसमें मेरे को 17% का प्रॉफिट शो हो रहा है। तो वो किस तरह से करनी है आपको भी, तो आपको जो ऊपर ऑप्शन मिलेगा ट्रेड पे जाना है, ऊपर स्पॉट मार्जिन और फीचर्स ऑप्शन, सभी तरह के ट्रेड के यहाँ पे ऑप्शन मिल जाते हैं। तो आपको फीचर्स ऑप्शन के अंदर चले जाना है। फीचर्स ऑप्शन में जाएंगे तो आपको इस तरह का एक डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा जहाँ पे आपको ट्रेड होती हुई दिख जाएगी। तो यहाँ पे आपको किस तरह से ट्रेड करनी है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। सबसे पहला टॉप पे जो ऑप्शन मिलेगा गाइस, आपको यहाँ पे जो मार्केट है वो सेलेक्ट कर लेना। जैसे मैंने यहाँ पे B T C U S D T किया हुआ, तो आप जो भी आपको मार्केट में ट्रेड करनी है वो सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। उसके बाद में आपको ऑप्शन मिलेगा क्रॉस और यहाँ पे लीवरेज वाला। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। यहाँ पे क्रॉस का मतलब क्या होता है गाइस की सपोज कीजिए आपके पास सौ डॉलर पड़ा है आपके इसके अंदर, तो आप उससे मान लो बीस डॉलर की ही ट्रेड ले रहे हैं, तो आपको बीस डॉलर की ट्रेड तो ओपन हो जाएगी, बट अगर जो आपने जहाँ पे जितना लीवरेज लिया, सपोज कीजिए आपने हंड्रेड एक्स लीवरेज ले लिया और बीस डॉलर से ट्रेड ओपन की, तो वहाँ पे आपका जो बीस ट्रेड तो आपने बीस डॉलर से की, बट जो आपका फंड पड़ा वो सौ डॉलर वो उसके अंदर यूज़ होगा और आपका पूरा फंड यहाँ पे जीरो हो जाएगा जब आपकी ट्रेड अगर गलत चली गई और आपकी उल्टी चली गई। तो ये क्रॉस लीवरेज का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है। बट इसमें यही है गाइस कि आपके पास फंड कम है और कम फंड से आप ट्रेड कर रहे हैं और आप जो फंड है वो यूज होकर आपको जो लिक्विडेशन प्राइस होता है वो काफ़ी दूर चला जाता है। बट मैं यहाँ पे रिकमेंड करूँगा कि हम हमेशा आइसोलेटेड जो ऑप्शन है उसको ही सेलेक्ट करें, जिसमें कि आप सपोज कीजिए आप 20 डॉलर की ट्रेड ले रहे हो, आपके पास मान लो 50 डॉलर, आप उसमें से सिर्फ 10 डॉलर की ट्रेड ले रहे हो तो आपका वो 10 डॉलर ही यूज़ होगा। उसके अलावा दूसरे जो फंड रहेगा 40 डॉलर, उसका कुछ भी नहीं होगा, चाहे आपका जो ट्रेड लिया आपने 10 डॉलर वही जीरो होगा, बट क्रॉस के अंदर आपका पूरा फंड जीरो हो सकता है, जो भी आपके मेन बैलेंस में फीचर अकाउंट में पड़ा है वो जीरो हो सकता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको आइसोलेटेड सर्च, आइसोलेटेड के अंदर क्लिक कर देना। अभी मेरी ट्रेड ओपन है तो इसलिए यहाँ पे कंफर्म नहीं हो रहा। इसके बाद में आपको लीवरेज सेलेक्ट कर लेना है। लीवरेज सेलेक्ट करने के लिए आपको जो 90 लिखा हुआ है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। मैंने अभी 90x का लीवरेज ले रखा है। मैं बिल्कुल स्मॉल अमाउंट से ही यहाँ पे ट्रेड करता हूँ, जिसमें कि मैं ज़्यादा लीवरेज लेता हूँ तो अगर मेरी ट्रेड सही चली जाती है तो मेरा 20 डॉलर का सौ डेढ़ सौ डॉलर होते हुए कोई टाइम नहीं लगता है, ठीक है। इसलिए मैं यहाँ पे ज़्यादा लीवरेज ले रहा हूँ। और बाकी मैं आपको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता कि आप सिर्फ दस एक्स से ज़्यादा मत लेना, क्योंकि मार्केट बहुत ही ज़्यादा रिस्की है। आपको मैं चार्ट के अंदर भी बता दूं, देखिए आपको अगर फाइव मिनट का चार्ट दिखाऊं तो अगर आप यहाँ पे फिफ्टी एक्स भी लेते लीवरेज तो आपका पूरा जीरो होते हुए कुछ भी टाइम नहीं लगता, आपका बहुत ही जल्दी विद इन सेकेंड के अंदर आपका जीरो हो जाता है अगर आप ज़्यादा यहाँ पे लीवरेज लेते तो। देखिए यहाँ पे सिर्फ दस पंद्रह मिनट के अंदर ही पंप और डंप हो गया था। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है कि अगर आपके पास ज़्यादा लीवरेज ले रखा होता है तो आपका बहुत बड़ा लॉस यानी जीरो, सब कुछ जीरो हो सकता है। तो इसलिए सही टाइम पे एंट्री लेना, कम लीवरेज लो, तभी आप यहाँ पे अर्निंग कर पाओगे। तो हम यहाँ पे बात कर लेते हैं, ये दो ऑप्शन तो आपको क्लियर हो गए, ठीक है। तो अभी आपको दो बाय एंड सेल का ऑप्शन मिल जाता है, सेम आपको स्पॉट ट्रेडिंग में मिलता है उस तरह से। तो आपको अगर बाय करना है, अगर आपको लगता है कि मार्केट बीटीसी ऊपर जाएगा तो आपको बाय करना है, अगर आपको लगता है कि बीटीसी डाउन आएगा या जो भी आपको कॉइन सेलेक्ट है वो डाउन आएगा तो आपको वहाँ पे सेल पे करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बाय पे करता हूँ और यहाँ पे देखिए जो ऑप्शन है लिमिट ऑर्डर, यहाँ पे आप जो भी प्राइस, जैसे सपोज कीजिए कि मेरे को जब प्राइस यहाँ पे सिक्स, यहाँ पे नाइन सिक्स फाइव जीरो पे मेरे को बाय करना और मैं यहाँ पे जितना भी मेरे को लीवरेज लेना है वो यहाँ पे सेलेक्ट करके मैं यहाँ पे बाय कर लूँगा, ठीक है। और यहाँ पे मार्केट ऑर्डर में जो भी मार्केट प्राइस रहता है उसी को यहाँ पे आप सेलेक्ट करके कर सकते हैं। मार्केट ऑर्डर का भी डिसएडवांटेज बता देता हूँ गाइस, अगर आप जब मार्केट बहुत ज़्यादा वोलेटाइल होता है और उस टाइम आप ट्रेड लेने की कोशिश करते हैं और मार्केट प्राइस सेलेक्ट कर लेते हैं तो वहाँ पर आपका बहुत ज़्यादा रिस्क होता है कि वहाँ पे आपकी ट्रेड किस प्राइस पे ओपन हो, तो वो कुछ नहीं कह सकते। जब एकदम बहुत ज़्यादा मूवमेंट आता है तो आपका बहुत बड़ा लॉस हो सकता है अगर आप मार्जिन मार्केट प्राइस सेलेक्ट करते हैं। तो ट्राई करें हमेशा जब मार्केट स्टेबल हो तब आप लिमिट प्राइस के अंदर ही इस कोई भी ट्रेड ओपन करें, क्योंकि लीवरेज ट्रेड में बहुत ज़्यादा यहाँ पे वोल्टिलिटी होती है। तो आपको जैसे आपने मार्केट प्राइस पे किया और ज़्यादा लीवरेज लिया तो आप ट्रेड ओपन करते ही आपका जीरो हो जाएगा। तो ऐसे इस जो मार्केट ऑर्डर है इससे थोड़ा सा बच के रहना। स्टॉप लिमिट में भी आप ऑर्डर लगा सकते हैं। स्टॉप लिमिट का मैं ऑर्डर लगाने के बाद आपको बताने वाला हूँ, जिससे कि आपको बहुत ईजी तरीके से समझ में आए। आपको लिमिट ऑर्डर लगा देना, उसके बाद में आप पोजीशन में जाके उसको आराम से सेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सेल पे करता हूँ, तो सेल पे भी सेम है। अगर मेरे को अभी लग रहा है कि बीटीसी डाउन आएगा तो मेरे पास अभी three point one six U इसमें बैलेंस है। तो मैं यहाँ पे जो प्राइस है उसके अंदर जाके मैं पूरे हंड्रेड एक्स लेके मैं यहाँ पे ऑर्डर प्लेस कर देता हूँ। तो मेरा यहाँ पे ट्रेड ओपन हो गया। तो मेरी जो ट्रेड है वो इसी में ऐड हो गई है, जो मेरी पोजीशन ऑलरेडी लगी हुई थी, जिसमें अभी मेरे को तेरह परसेंट का प्रॉफिट दिखा रहा है, जो कि वन पॉइंट टू डॉलर का। ये जो आपका अमाउंट दिखाता है और ये परसेंटेज दिखाता है कि आपका जो अमाउंट है उस पर कितना परसेंटेज ये आपको रिटर्न मिल रहा है। तो अभी आपको स्टॉप लॉस के बारे में बता दूं, आपने पोजीशन ओपन कर ली, ठीक है। आपको क्या करना है कि आपको अगर एडजस्ट लीवरेज करना, अगर आपको लीवरेज, क्योंकि आपने आइसोलेटेड लिया तो इसमें आपको लीवरेज भी एडजस्ट कर सकते हैं, आपको कम एंड ज़्यादा भी कर सकते हैं आपके बैलेंस के अकॉर्डिंग, ठीक है। उस हिसाब से आपको ज़्यादा रिस्क लगता है तो उसको कम लीवरेज कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में आपको स्टॉप लॉस, स्टॉप लॉस के अंदर मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बोला था कि वीडियो किस लिए इंपॉर्टेंट है, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके लिए कि जो स्टॉप लिमिट है, अगर आप यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाते तो आपको सिर्फ 10% ही चांस रहेगा कि आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा। ये बात का ज़रूर से ध्यान रखिए। मैं तीन महीने से इसको यूज कर रहा हूँ, तीन महीने में मेरे सिर्फ दो से तीन बार ही स्टॉप लिमिट यहाँ पे काम किया है मैंने जब इस पर लगाया है प्राइस। यहाँ पे क्या है कि जो प्राइस है उसको क्रॉस भी कर जाता है, सब कुछ हो जाता है, उसके बाद में आपका स्टॉप लॉस लगाने के बाद भी सब कुछ जीरो हो जाता है। तो इसको तो बिल्कुल भी यूज़ मत करना स्टॉप मार्केट को, तो क्योंकि यहाँ पे वोल्टिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, जो आप प्राइस लगाते हो एग्जैक्ट प्राइस पे वहाँ पे आ नहीं पाता और ऊपर नीचे हो जाता है, तो आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होगा, आपका ऑर्डर क्लोज नहीं होगा। तो आप अगर लीवरेज ट्रेड करते हो इसमें बाइनेंस पे, तो आप बिल्कुल भी इसको यूज़ मत करना, आप स्टॉप लिमिट का ही यूज़ करना, ठीक है। स्टॉप मार्केट बिल्कुल भी मत करना। स्टॉप लिमिट में क्या है गाइस कि आप जो प्राइस है वो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं आपके अकॉर्डिंग कि आपको किस प्राइस पे यहाँ पे सेल करना, तो यहाँ पे आप डिफरेंस डाल सकते हैं जिससे कि आपको वोल्टिलिटी हो तो भी आप यहाँ पे बेटर तरीके से आप आपका जो है इंस्टेंटली वहाँ पे ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा, ऑर्डर क्लोज हो जाएगा। तो आप यहाँ पे किस तरह से इसको सेट करेंगे उसके बारे में समझ लीजिए। आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे लास्ट प्राइस का, तो यहाँ पे दो ऑप्शन मिलते हैं, mark price and last price. तो आपको यहाँ पे लास्ट प्राइस सेलेक्ट कर लेना और लास्ट प्राइस के अंदर आपको क्या डालना, मैंने यहाँ पे शॉर्ट किया हुआ है, बट अगर इसका प्राइस ऊपर चला जाता है तो मेरे को यहाँ पे मैंने जो बाई किया है वो किया नाइन सिक्स सेवन टू। तो मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे जो लिमिट के अंदर जाता हूँ, यहाँ पे लिमिट लास्ट प्राइस, यहाँ पे प्राइस क्या चल रहा है नाइन सिक्स नाइन सिक्स, मैंने सेवन टू पे बाई किया तो मैंने एट जीरो यहाँ पे डाल देता हूँ। अगर लास्ट प्राइस आपका नाइन सिक्स एट जीरो आता है तो मेरा जो ऑर्डर है वो इमीडिएटली यहाँ पे लग जाना चाहिए नाइन सिक्स एट फाइव पे, या मेरे को पूरा तरह से सेफ चलना तो मैं यहाँ पे दस डॉलर का डिफरेंस रखने वाला हूँ, तभी मेरा ऑर्डर हंड्रेड परसेंट श्योर होगा कि मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। इस तरह से आपको यहाँ पे प्राइस सेट कर देना, आपको लगता है तो यहाँ पे एट्टी फाइव भी डाल सकते हो, तो आप 85 पे डाल सकते हो। तो जैसे ही आपका ये ऑर्डर प्राइस जाएगा नाइन सिक्स एट जीरो पे, तो आपका नाइन सिक्स एट फाइव तक जो भी प्राइस रहेगा, बेस्ट प्राइस रहेगा, उसमें सेल हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें डिफरेंस ज़रूर से रखना, आपको मिनिमम पाँच डॉलर का डिफरेंस रखना ही, अगर आप लीवरेज ट्रेड करते हो तो इस बात का ज़रूर से ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद में जो आपका अमाउंट है, आप कितना अमाउंट आपको टोटल सेल नहीं करना, तो आप जो भी अमाउंट है यहाँ पे, जैसे मैं जीरो फाइव जीरो थ्री करता हूँ, मैं कंफर्म करता हूँ और मैं यहाँ पे कंफर्म कर देता हूँ। तो जैसे ही ये प्राइस जाएगा तो मैं ओपन ऑर्डर के अंदर भी मेरे को दिखा देगा, जो कि लास्ट प्राइस इतना आते ही मेरा जो 85 पे नाइन सिक्स एट्टी फाइव पे मेरा ऑर्डर डायरेक्टली सेल हो जाएगा और मेरी ट्रेड ये क्लोज हो जाएगी जितना अमाउंट की मैंने लगा रखी है। तो इस तरह से आपको इस बात का ज़रूर से ध्यान रखना है अगर आप लीवरेज ट्रेड करते हैं तो। बाकी बाई में भी सेम है, बाई में अगर आपने बाई किया हुआ तो जैसे ही प्राइस लो आता तो लो के अंदर आपको वहाँ पे ऑर्डर लगा देना है स्टॉप लिमिट का। इस तरह से यहाँ पे ऑर्डर काम करते हैं, ज़्यादा कुछ भी यहाँ पे नहीं है कि कुछ ज़्यादा इसमें आपको बताने की ज़रूरत है, बहुत ही ईजी है। आपको यहाँ पे चार्ट वगैरह बहुत ही ईजी तरीके से देख सकते हैं। पंद्रह मिनट के चार्ट में आप बेटर तरीके से समझ सकते हैं इसको। बाकी मार्केट डेप्थ भी आपको देखने को मिल सकता है, आप टूल वगैरह भी यहाँ पे यूज कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप ज़्यादा लिवरेज लोगे तो ज़्यादा लॉस हो जाएगा। इस तरह से आपने किया है, ठीक है। अभी देखिए मैं ट्रेड करते करते ही मेरा यहाँ पे अभी दो डॉलर का प्रॉफिट था और यहाँ पे देखिए पॉइंट सेवन का मेरा लॉस यहाँ पे शो कर रहा है। तो इस तरह से ये सिर्फ दो तीन मिनट के अंदर ही इतनी ज़्यादा वोल्टिलिटी होती है। तो मैं यहाँ पे ऑर्डर लगाया हुआ मेरा, तो मैं यहाँ पे कुछ जो मैं स्टॉप लॉस सेट कर दूंगा और जैसे ही मेरा स्टॉप लॉस होगा तो मेरा ऑर्डर ट्रिगर हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर आपको फंड वापस आपका प्रॉफिट हो गया और आप ट्रेड क्लोज कर दी तो वापस आप फंड इसको फंड को आपके जो फीचर अकाउंट है इससे आपको मेन अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र करके उसको विड्रॉ। अब अगर आपको पोजीशन को क्लोज करना, सपोज कीजिए मैं यहाँ पे प्रॉफिट में आ गया और मेरे को लगता है कि अभी ट्रेड को मेरे को क्लोज कर देना चाहिए, तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि क्लोज पोजीशन पे चले जाना है। अगर आपको मार्केट क्लोज के अंदर भी कर सकते हैं, जैसे ज़्यादा वोल्टिलिटी आई और आपको तुरंत सेल करना है तो आप जाके जितना भी अमाउंट सेल करना चाहते हैं वो करके यहाँ पे कंफर्म पे करेंगे तो आपका जो अमाउंट डाला है वो सेल हो जाएगा, यानी ऑर्डर क्लोज हो जाएगा। अगर आपको लगता है कि पूरा अमाउंट करना तो आपको पूरे अमाउंट पे जाके कंफर्म कर सकते हैं। आपको लगता है कि मेरे को ऑर्डर लगा के छोड़ देना कि इस प्राइस पे आएगा तो सेल हो जाएगा, तो मैं यहाँ पे जैसे सपोज कीजिए नाइन टू डबल ज़ीरो पे लगा देता हूँ, तो मैं यहाँ पे लगाऊंगा तो मेरे को यहाँ पे प्रॉफिट भी दिखेगा कि अगर मैंने यहाँ पे सिर्फ पंद्रह डॉलर लगाए हैं और मेरे को अगर नाइन टू डबल ज़ीरो पे मेरा सेल होता है तो यहाँ पे मेरे को सेवेंटी वन डॉलर का यहाँ पे प्रॉफिट होगा। तो मैं पहले से ही ऑर्डर लगा के छोड़ देता हूँ, तो कि अगर वो प्राइस वहाँ पे चला जाएगा तो मेरा ऑटोमेटिकली ऑर्डर यानी जो ट्रेड है वो क्लोज हो जाएगी और मेरे को सेवेंटी वन का डायरेक्ट प्रॉफिट हो जाएगा। इस तरह से आपको यहाँ पे डायरेक्ट कर सकते हैं और इसको कैंसिल भी कर सकते हैं। इस तरह से आपको यहाँ पे ऑर्डर लगा के भी छोड़ सकते हैं और डायरेक्ट इंस्टेंटली क्लोज भी कर सकते हैं। अगर मैं मार्केट प्राइस पे करता हूँ तो मेरे को यहाँ पे इतना डॉलर का लॉस भी होगा। इस तरह से ये दिखा देता है। अगर आपको जैसे फंड है, फंड में जाएंगे तो भी आपको यहाँ पे पोजीशन के अंदर भी जो भी आपकी पोजीशंस रहेगी उसके अंदर आपको जितना भी लॉस होगा, प्रॉफिट होगा और कितना लीवरेज ले रखा है वो भी आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। बाकी इसमें जो रिस्क फैक्टर है वो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से। और मैंने जो मार्जिन यूज कर रखा है, यानी मैंने कितना बैलेंस यूज कर रखा वो यहाँ पे सिक्सटीन डॉलर यहाँ पे यूज कर रखा वो है। लिक्विडेशन प्राइस है, अगर आप कोई भी ट्रेड ओपन करो तो इस प्राइस का ज़रूर से ध्यान रखना। ये जो लिक्विडेशन प्राइस होती है यहाँ पे आते ही आपका जो भी फंड आपने इस ट्रेड में लगाया है, जैसे सपोज कीजिए मैंने यहाँ पे लगाया हुआ सिक्सटीन डॉलर, तो जैसे ही ये बीटीसी की प्राइस यहाँ पे आ जाती है नौ हज़ार सात सौ सैंतीस, तो मेरा जो भी फंड है वो जीरो हो जाएगा। यानी इस ट्रेड में जो भी फंड लगाया हुआ वो मेरा जीरो हो जाएगा। अभी मैंने जैसे क्रॉस लीवरेज ले रखा है तो मेरा जो भी यहाँ पे असेस्ट पे जितना भी इस अकाउंट के अंदर फंड पड़ा है, जो भी बैलेंस में, वो सब कुछ जीरो हो जाएगा। बट अगर मेरा आइसोलेटेड के अंदर होता तो मेरा यहाँ पे जो ट्रेड में लगा हुआ वही जीरो होता है। तो इस बात का ज़रूर से ध्यान रखिए। बाकी ये जो करंट प्राइस चल रहा है ये मार्क प्राइस दिखा देता है, आपका जो अनरिलीज्ड पैनल है वो यहाँ पे दिखा देता है कि आप अभी ट्रेड क्लोज करते हो तो आपका कितना लॉस होगा, ये दिखा देता है। बाकी आपकी जो एंट्री प्राइस है, जो साइज है आपकी, कितने बीटीसी का यहाँ पे टोटल साइज बनता है आपका नाइन्टी एक्स से, ये चीज़ें दिखा देता है। ठीक है, आप ओपन ऑर्डर्स में जाके हिस्ट्री में जाके यहाँ पे हिस्ट्री में देख सकते हैं, आप कैलकुलेट भी कर सकते हैं, आपका जो भी प्रॉफिट लॉस है, फीस की रेट भी देख सकते हैं। कैलकुलेटर में बहुत ही ईजी तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हैं चीज़ों को। तो इस तरह से बहुत ही नॉर्मल चीज़ें हैं। अगर आप यहाँ पे देखिए, इसको भी आप ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही ईजी। जैसे मैं यहाँ पे ट्वेंटी एक्स लेता हूँ कोई चीज़ में, मैं यहाँ पे लेके बता देता हूँ, एंट्री प्राइस में लेता हूँ जैसे नाइन सिक्स सेवन ज़ीरो, और मैं एग्जिट प्राइस यहाँ पे लगा देता हूँ nine six nine eight zero zero, और क्वांटिटी में लेता हूँ पॉइंट वन की, तो मेरा यहाँ पे कितना लॉस होगा, प्रॉफिट होगा, वो यहाँ पे मेरे को शो हो जाना चाहिए। यहाँ पे शायद मेरा बैलेंस नहीं बचा है, ये सॉरी, ये कैलकुलेट पे जाके आपको क्लिक करना है, तब जाके आपको प्रॉफिट दिखाएगा कि आपने इतनी ट्रेड ओपन की, ट्वेंटी फोर एक्स का लिवरेज लिया तो आपको किस तरह से यहाँ पे प्रॉफिट होगा। तो ये चीज़ें यहाँ पे दिखा देता है। लॉन्ग एंड शॉर्ट दोनों के अंदर यहाँ पे ऑप्शन मिल जाते हैं। तो इसको भी आप ट्राई कर सकते हैं कोई भी लेने की। यहाँ पे लिक्विडेशन प्राइस भी आप चेक कर सकते हैं कि आपको कितना आपका लिक्विडेशन प्राइस होता है, टारगेट प्राइस है। इस कैलकुलेटर का भी आप यूज कर सकते हैं।